सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के नेता ओम प्रकाश राजभर जी हमारे साथ हैं। ओम प्रकाश जी, TV9 UP पर बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
घोसी उपचुनाव के बाद से ये चर्चा हो रही है, विपक्ष बहुत जोर शोर से ये बात कह रहा है कि ओम प्रकाश राजभर जी की राजनीतिक हैसियत अब नहीं रही, उनको अब एनडीए में कोई पूछ नहीं रहा है। यही वजह है कि मंत्री बनने की तारीख पर तारीख मिल रही है, मंत्री नहीं बन रहे हैं। क्या कहेंगे आप?
देखिए, एक दो लाइन की दोहा, हमें चिंता नहीं उनकी, उन्हें चिंता हमारी है। उनको पता नहीं है। अभी आप लोगों के आने के आधे घंटे पहले गृह मंत्री जी का फोन आया था। उनको तो इस बात की खबर होगी नहीं। हमारी बात मुख्यमंत्री से होती है, उनका फोन आता है, हमको ज़रूरत होती है तो हम बात कर लेते हैं, ज़रूरत समझते हैं तो हम प्रधानमंत्री जी के हम मैसेज देते हैं, उनसे बात हो जाती है। ये बात तो विपक्ष को पता नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हम जिस लड़ाई को लेकर लड़ रहे हैं, उस लड़ाई में हम सफल हैं। उस लड़ाई में आज जिसकी चर्चा सत्ता पक्ष और विपक्ष, सबसे ज़्यादा विपक्ष परेशान है कि आप ही लोगों के यहाँ हम जातिवार जनगणना को लेकर के जब हम लोग 20 साल पहले जब यहाँ शुरू किए तो उस समय ना अखिलेश बोलते थे, ना राहुल बोलते थे, ना मायावती बोलती थी, कोई बोलता नहीं था। लेकिन आज वो लोग बोलने लगे ना। महिला आरक्षण को लेकर के जब हम लोग आप लोगों के सामने चाहे सभा हो चाहे किसी कार्यक्रम में हम लोग करते थे, किसी की हिम्मत नहीं पड़ी, लेकिन आज सत्ता पक्ष के लोगों ने 33% आरक्षण महिलाओं को लागू कर दिया। 5 साल में वो क्रियान्वयन में हो जाए। जो हम लोग आरोप लगाते थे कि राशन गरीबों तक नहीं पहुंच पा रहा है, बीच में बिचौलिए खा जा रहे हैं, आज वो राशन गरीबों तक पहुंचने लगा। यही कांग्रेस की सरकार थी तो बैंक में खाता खुलवाने के लिए लाइन लगते थे, याद होगा।
वो सारी बात आपकी सही है, लेकिन जो विपक्ष का मूल सवाल है, मंत्री क्यों नहीं बन पा रहे हैं ओम प्रकाश जी?
देखिए, चुनाव व्यस्तता और व्यस्तता की वजह से ऐसा रहा। जल्द ही आपके प्रश्नों पर विराम लग जाएगा।
राम गोपाल जी ने एक बयान दिया है कि अगर समाजवादी पार्टी 40 सीट जीत जाती है तो अखिलेश जी प्रधानमंत्री बनने की हैसियत में रहेंगे। क्या कहेंगे आप?
तो कौन मना कर रहा है? 40 सीट जीतने के लिए भाई अनुभवी हैं वो, लेकिन लोकसभा की बात कर रहे हैं, विधानसभा में हम अगर अलग रहे होते तो क्या हसर होता है ये पूरा देश जानता है। उनके इलाके में जहाँ उनका घर है, खुद समाजवादी पार्टी हार गई और हमारे इलाके में चाहे अंबेडकर नगर से शुरू करिए, आजमगढ़, गाजीपुर, बलिया, मऊ, बस्ती, हमारे इलाके में कहीं बीजेपी एक सीट दो सीट जीती, कहीं की कई ज़िले में खाता तक नहीं खुला। और उनके पास 111 एमएलए हैं, है ना? 111 एमएलए के बदौलत 40 सीट कैसे जीत जाएँगे? तो जो दीवा स्वप्न देख रहे हैं, आप देखिएगा उत्तर प्रदेश में खाता नहीं खुलेगा। वो लोगों को बाँध करके रखने के लिए कि लोग भ्रमित न हों, हमारा साथ छोड़ के न भागें, इस नाते वो बयान दे रहे हैं।
इतने अनुभवी नेता हैं आप, लेकिन आपको लेकर एक सवाल उठता है कि आप बयान देते समय सोचते नहीं हैं या सोच समझ के बयान देते हैं। कभी दो मुहा साहब बता देते हैं तमाम नेताओं को, उसमें खुद को भी शामिल करते हैं। कभी कहते हैं कि यादव राजभर से ज़्यादा शराब पीते हैं। तो ये बयान देने के पीछे की मानसिकता, साइकोलॉजी क्या है?
<laughs> देखिए, हम जो पढ़े हैं उसी को बोलते हैं। हम क्यों कह रहे हैं, हम लोगों को क्यों कहते हैं, अपने लिए क्यों कहते हैं? हम अगर नेता से बात शुरू करें, सपा से ही शुरू करें, तो सत्रह के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने कहा कि हमारी भूल थी जो हमने कांग्रेस से समझौता किया, उसके पास वोट नहीं है। फिर चौबीस में गठबंधन क्यों? तिरानवे गठबंधन के बाद ये नहीं था गठबंधन होगा, उन्नीस में गठबंधन हुआ। जिस मायावती जी को और मुलायम जी को छत्तीस का आंकड़ा था दोनों लोगों में, दोनों लोग एक मंच पर क्यों बैठे? जिस भारतीय जनता पार्टी और महबूबा मुफ्ती में छत्तीस का आंकड़ा था, मिलके सरकार बनी है ना? तो आप बताइए, अभी अखिलेश जी के बयान, कांग्रेस के बयान मध्य प्रदेश चुनाव में, कांग्रेस को वोट मत देना, ये क्या है? एक तरफ गठबंधन है कि बात कर चल रही है, एक तरफ दूसरे तरफ बयानबाजी। तो नेता कब कहाँ चला जाए कोई गारंटी नहीं है भैया।
ये आप पर भी लागू होता है।
अरे आप, अरे कल तक हम सपा में थे, परसों बीजेपी में थे, आज फिर बीजेपी में हैं।
तो लोकसभा चुनाव में तो रहेंगे ना बीजेपी के साथ कि फिर कोई बातचीत चल रही है सपा से?
समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, राष्ट्रीय लोकदल सहित कई नेता हमारे संपर्क में हैं, कई दल जल्दी ही आपके स्क्रीन पर वो दिखेंगे।
कि हो क्या गया।
अच्छा, ये स्वामी प्रसाद मौर्य जो बयान देते हैं, अभी रामायण महाभारत को लेकर उन्होंने बयान दिया, ये जानबूझकर बोलते हैं, कभी रामचरितमानस पर बोलते हैं, कभी माता लक्ष्मी पर बोलते हैं, बुलवाया जाता है कि खुद बोलते हैं?
कि ये मानसिक संतुलन खो बैठे हैं। ये सत्ता से बेदखल होने के बाद बहुत परेशान है। पाँच साल बीजेपी में थे तो इन्होंने कभी टिप्पणी नहीं की। और हम तो आश्चर्यचकित हैं akhilesh yadav जी पर कि रामलौटन निषाद ने इसी तरह की टिप्पणी की थी, उसको पार्टी से निष्कासित कर दिया था। लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य को लगता है अखिलेश जी का संरक्षण है कि तुम बोलो, हम तुम्हारे साथ हैं।
नीतीश कुमार ने 75% रिजर्वेशन लागू कर दिया बिहार में। आपने बिहार में जब जातीय जनगणना हुई तो आपने कहा, योगी सरकार से भी कहा, मोदी सरकार से भी कहा कि जातीय जनगणना होनी चाहिए, तो अब तो पचास पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन लागू कर दिए। मांग करेंगे, पिछड़ों की राजनीति करते हैं आप।
आठ बार मुख्यमंत्री थे तब क्यों नहीं लागू किए? लालू जी मुख्यमंत्री थे, राबड़ी जी मुख्यमंत्री थे तो लागू क्यों नहीं किए? ये वोट लेने के लिए सिर्फ ये बयानबाजी है। ये जितने भी वो बिहार के नेता सगुफा छोड़ रहे हैं, वो सब चुनाव में वोट लेने के लिए है। अगर सरकार है तो कानून बना के भर्ती अभी किए हैं ना, क्यों नहीं कर दिए भर्ती?
ठीक, आखिरी सवाल, ब्रजेश सिंह परिवार से कुछ मिलना जुलना ज्यादा हो रहा है, कुछ समीकरण के संकेत हैं क्या?
हम सबसे मिलते हैं, <laughs> हम सबसे मिलते हैं, जहाँ जैसा समीकरण बैठता है वैसा बैठा ले बैठा लेते हैं।
गाजीपुर से सुन रहे हैं कि कुछ बड़ा खेल करने जा रहे हैं,
अब वो भी प्रयास कर रहे हैं, हर नेता प्रयास करता है, हर आदमी प्रयास करता है कि हमको कहीं ना कहीं जुगाड़ बैठ जाए।
तो जुगाड़ में लगे हैं ना?
बिल्कुल लगे हैं वो।
चलिए, तो बड़ा बयान दे दिए omprakash rajbhar जी, गाजीपुर से बड़ा खेल करने की तैयारी में हैं और सपा, कांग्रेस, राष्ट्रीय लोकदल के बड़े नेता संपर्क में हैं। पांच राज्यों के जब चुनावी नतीजे सामने आएंगे उसके बाद बड़ा खेल हो सकता है। Amit Kumar Singh, TV9 UP, वाराणसी।